hello friend, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Rashid ki business ideas. तो Ainkho Mandi पहुंच गया हूं और डेयरी फार्मर भाई के लिए इस मंडी में काफ़ी बेस्ट गाय उपलब्ध हो जाती है। तो पूरी डिटेल में बात करेंगे कि आज की मंडी में कितने लीटर वाली गाय उपलब्ध हुई है और क्या डिमांड रखा गया है। तो वीडियो को लास्ट तक देखें और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में बनी बेल आइकन की घंटी को भी ज़रूर दबा लें और ऑल पे क्लिक करें ताकि आने वाले हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख सकें। 20 लीटर, 22 लीटर, 16 लीटर वाली मिल्किंग की गाय उपलब्ध हुई है और एक एक करके पूरी गाय का डिटेल देने वाला हूं। बिहार के पटना डिस्ट्रिक्ट में ये मंडी आता है, Ainkho Mandi के नाम से जाना जाता है। तो सबसे पहले इस गाय का डिटेल आप लोगों को देना चाहेंगे, जो कि काफ़ी टॉप क्लास की मंडी में ये गाय है और ये गाय डेयरी फार्म के लिए बहुत ही बेस्ट है। ब्लैक एंड वाइट की बात कर रहा हूँ और ये ब्लैक वाली का भी डिटेल देंगे आपको। तो एक ही ऑनर की दोनों गाय है। पहले आपको राइट साइड वाली गाय की डिटेल दे देता हूँ और ये देख पा रहे हैं थनों की बनावट काफ़ी शानदार, हाइट लेंथ काफ़ी बढ़िया, एच एफ ब्रीड की गाय है और दांत में अभी ये गाय चार बताई जा रही है और चार दांत की गाय देख पा रहे हैं आप। मिल्किंग कैपेसिटी की अगर बात की जाए तो दोनों समय का 22 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी बताया जा रहा है और इसका जो थन है वो बिल्कुल टाइट है, कहीं से लूज़ नहीं देखने को मिल रहा होगा आप लोगों को, देख सकते हैं करीब से। 22 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी। और डिमांड की अगर बात की जाए तो इस गाय का 85,000 डिमांड रखा गया है, पचासी हज़ार रुपया। बच्चा इसके नीचे फीमेल है, बाछी बच्चा, तो ये भी एक प्लस पॉइंट है। प्राइस कम ज़्यादा कर दिया जाएगा, फिक्स नहीं है। तो आगे बढ़ेंगे और जानेंगे एक और शानदार गाय जो कि हाइट लेंथ इसका भी काफ़ी बढ़िया है और इसके बगल में एक गाय खड़ी है, देख सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं कितना छोटी लग रही है ये गाय, ऐसा लग रहा है कि बच्चा है इस गाय का और काफ़ी हाइट में ये गाय है। और मंडी में अगर बात की जाए सबसे हाइटेड गाय की तो यही है, सबसे ज़्यादा इसका ऊंचाई है। तो क्या है इसका डिटेल वो भी देता चलूँ आपको। दांत में ये गाय मिल चुकी है और ये गाय अपने दूसरे ही ब्यात पे बताई जा रही है। तो आप लोग इसके बारे में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि दूसरी है या तीसरी। हालांकि दूसरी ब्यात बताई जा रही है, दांत में मिली भी है। मिल्किंग कैपेसिटी की अगर बात की जाए तो 15 लीटर दोनों समय का इस गाय के नीचे में मिल्किंग कैपेसिटी बताया जा रहा है। डिमांड की अगर बात की जाए तो इस गाय का डिमांड 55,000 रखा गया है, पचपन हज़ार रुपया। बच्चा इसके नीचे मेल है, बाछा बच्चे के साथ में ये गाय, तो पचपन हज़ार रुपया डिमांड बताया जा रहा है, कम ज़्यादा भी कर दिया जाएगा। 15 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी है। तो आगे इस गाय का डिटेल देता चलूँ आपको। एच एफ ब्रीड की गाय देख पा रहे हैं और आज की मंडी में ये गाय बच्चा दे दी। अभी कुछ देर पहले इस गाय ने बच्चे को जन्म दिया है जो कि बछड़ा बच्चा है।
और अभी तक जेर भी नहीं गिराई है, जो कि लगभग बच्चा देकर आधा घंटा हो गया और जर गिराने में लगभग अभी एक से डेढ़ घंटा समय और लग जाएगा इसको। तो थनों की बनावट देख सकते हैं। और ये गाय चार दांत पे है और पहले ब्यात की बताई जा रही है, यानी पहले बार बच्चा दी है और बछड़े बच्चे को जन्म दी है ये गाय ने। चार दांत में है और अनुमानित जैसा कि इनके ऑनर का कहना है कि 14 लीटर ये मिल्क दोनों समय में करेगी। डिमांड की अगर बात की जाए तो इस गाय का 57,000 प्राइस रखा गया है, सत्तावन हज़ार। बच्चा मेल है। तो आगे कुछ और गाय का डिटेल देता चलूं, बने रहें वीडियो में अंत तक। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक भी कर लें। और ये गाय का भी डिटेल देता चलूं, क्रॉस ब्रीड की गाय देख पा रहे हैं आप और एच एफ साहिवाल क्रॉस बताई जा रही है। दांत में ये गाय छः बताई गई है और बैक साइड से अडर की बनावट देख सकते हैं, फ्रंट साइड से भी काफ़ी बढ़िया है। और धूप होने के वजह से थोड़ा सा ये गाय हाँफ रही है। तो छः दांत की है, मिल्किंग कैपेसिटी इसके नीचे दोनों समय का चौदह लीटर बताया जा रहा है। और डिमांड की अगर बात की जाए तो इस गाय का फोर्टी सेवन थाउजेंड प्राइस रखा गया है, सैंतालीस हज़ार रुपया। बच्चा इसके नीचे मेल है, बाछा बच्चे के साथ में ये गाय है। तो आगे यहाँ पर भी कुछ अच्छी गाय देखने को मिल रही है। अडर की बनावट देख सकते हैं इस गाय की। और काफ़ी मंडी में भीड़ भी है, जिसके वजह से मैं अंदर से वीडियो कवर नहीं कर पा रहा हूँ, तो बैक साइड से ही डिटेल देंगे आप लोगों को इस गाय का। छः दांत पे ये गाय बताई जा रही है और मिल्किंग कैपेसिटी 16 लीटर दोनों समय का इसके नीचे बताया जा रहा है। और थनों की बनावट देख सकते हैं। सत्तावन हज़ार रुपया प्राइस रखा गया है और इस एंगल से भी थोड़ा दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, देख सकते हैं। और काफ़ी भीड़ है, एक लाइन से गाय है। तो 57,000 प्राइस, बच्चा मेल है इसके नीचे, 16 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी, गाय छः दांत पे है। तो आगे इस गाय का भी डिटेल देता चलूँ, जो कि ये गाय भी ठीक ठाक है और प्राइस के हिसाब से मुझे अच्छी लगी ये गाय, हालांकि कम ज़्यादा करा जाएगा। क्या है डिटेल वो पहले जान लीजिए। दांत में मिल चुकी है ये गाय और मिल्किंग कैपेसिटी इसके नीचे दोनों समय का तेरह लीटर बताया गया है इनके ऑनर द्वारा। और डिमांड की अगर बात की जाए तो इस गाय का फोर्टी टू थाउजेंड प्राइस रखा गया है, बयालीस हज़ार रुपया। बच्चा इसके नीचे मेल है, तो प्राइस कम ज़्यादा कर दिया जाएगा और मेरे हिसाब से ये गाय आपको छत्तीस तक मिल जाएगी। तो एक ही ऑनर की जो दो गाय थी तो उसमें से एक गाय ये है और एक गाय का डिटेल आप लोगों को फर्स्ट वाली गाय का डिटेल दिया था इस वीडियो के फर्स्ट में ही जो गाय दिखाया था उसी ऑनर की ये गाय भी है। तो ये गाय छः दांत पे बताई जा रही है और इसके नीचे भी काफ़ी बढ़िया मिल्किंग कैपेसिटी है। हालांकि कद काठी में थोड़ा छोटी ज़रूर है, लेकिन मिल्किंग काफ़ी बढ़िया है। अडर के बनावट से आप अनुमान लगा सकते हैं। छः दांत पे ये गाय है और मिल्किंग कैपेसिटी इसके नीचे दोनों समय का चौदह लीटर बताया गया है। डिमांड की अगर बात की जाए तो इस गाय का फिफ्टी वन थाउजेंड प्राइस रखा गया है, इक्यावन हज़ार रुपया। बच्चा इसके नीचे मेल है और इस एंगल से फेस पंच देख सकते हैं।
तो आगे और भी कुछ अच्छी गाय है, बने रहे वीडियो में, एक एक करके कुछ और भी गाय का डिटेल देना चाहेंगे। और मंडी काफ़ी अच्छी लगी थी, जैसा कि मैंने बताया आपको, भीड़ भाड़ भी काफ़ी हुआ है। और ये जो गाय देख पा रहे हैं अपने पहले ब्यात में है, चार दांत की, और काफ़ी अच्छी ये भी गाय है, फर्स्ट ब्यात की ये गाय देख पा रहे हैं आप। और थनों की बनावट भी बैक साइड से एक बार करीब से दिखाना चाहेंगे, देख सकते हैं थनों की बनावट। तो चार दांत की और मिल्किंग कैपेसिटी अभी इसके नीचे 12 लीटर बताया जा रहा है और उम्मीद भी जताया जा रहा है कि ये गाय अभी और दूध बढ़ाएगी। बच्चा देकर इसे अभी पाँच दिन हुआ है, 12 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी है और 49,000 इस गाय का प्राइस रखा गया है। बच्चा इसके नीचे भी मेल है। तो चलिए आगे इस गाय का भी डिटेल देता चलूँ। और बीच वाली गाय देख पा रहे हैं, काफ़ी अच्छी एच एफ ब्रीड की गाय है। और भीड़ भाड़ फिर से कहूँगा मंडी में है, थोड़ा सा वीडियो कवर करने में दिक्कत होती है, दिक्कत चाहे जितना भी हो, लेकिन कोशिश करता हूँ कि वीडियो आप लोगों तक मंडी से कवर करके डिटेल पहुँचाया जाए आप लोगों तक, ताकि जो भाई डेयरी फार्मिंग करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं तो इस मंडी का डिटेल जानने के बाद अगर सही लगता हो तो इस मंडी तक आकर गाय भैंस खरीद कर यहाँ से ले जा सकें। तो ये गाय जो देख पा रहे हैं आप, एच एफ ब्रीड की गाय और दांत में मिल चुकी है। मिल्किंग कैपेसिटी की अगर बात की जाए तो इसके नीचे दोनों समय का 14 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी बताया गया है। डिमांड की अगर बात की जाए तो इस गाय का 50,500 रखा गया है प्राइस। बच्चा इसके नीचे मेल है और थनों की बनावट देख सकते हैं, 14 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी बताया जा रहा है। तो आगे और भी कुछ गाय है और यहाँ पर ये गाय जो देख पा रहे हैं थोड़ा सा दुबली देखने में लग रही है, लेकिन मिल्किंग वगैरह इसके नीचे भी ठीक ठाक है। बहुत अच्छा तो नहीं कहेंगे लेकिन ठीक है, छः दांत पे है, ये प्लस पॉइंट है कि अभी दांत में गाय है। और मिल्किंग कैपेसिटी 12 लीटर इसके नीचे बताया गया है दोनों समय का। इस एंगल से देख सकते हैं आप, छः ही दांत पे बताई जा रही है, 12 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी है। और डिमांड इस गाय का इनके ऑनर द्वारा 48,000 बताया जा रहा है, अड़तालीस हज़ार रुपये डिमांड रखा गया है। बच्चा इसके नीचे मेल है तो 12 लीटर अड़तालीस हज़ार रुपया प्राइस, छः दांत पे ये गाय है। थोड़ा सा वीक ज़रूर है, देख सक रहे हैं आप वीडियो में। तो इस तरह की गाय आज मंडी में उपलब्ध हुई है। आगे वीडियो में कुछ और भी अच्छी गाय का डिटेल देने की कोशिश कर रहा हूँ, बने रहें वीडियो में अंत तक। दो चार गाय का और डिटेल देंगे, उसके बाद फिर वीडियो को भी अंत करेंगे। तो एक और गाय देखने को मिल गई, इसका क्या है डिटेल वो आपको देना चाहेंगे। और ये गाय जो देख पा रहे हैं एक किसान भाई की गाय है और इसका डिटेल ये है कि ये दांत में छः बताई जा रही है और थनों की बनावट देख सकते हैं इस एंगल से। 11 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी बताया जा रहा है इस गाय के नीचे में। और डिमांड की अगर बात की जाए तो 40,000 इनके ऑनर द्वारा प्राइस इस गाय का रखा गया है। बच्चा इसके नीचे मेल है, बाछा बच्चे के साथ में ये गाय।
इस मंडी से बिकी हुई गाय का भी डिटेल दिया जाएगा, तो कल आपको वीडियो अपलोड करके पूरी डिटेल में बात करेंगे कि कितने में गाय सेल हुई। सोलह लीटर सत्रह लीटर वाली गाय सेल हुई है आज की मंडी में, तो आपको इसका वीडियो कल देखने को मिलेगा। तो वीडियो में आखिर तक बने रहें और उस वीडियो को देखें ज़रूर जाकर जब अपलोड करेंगे तो। तो यहाँ पर ये गाय है, इसका डिटेल एक देने के बाद फिर वीडियो को अंत करेंगे क्योंकि वीडियो भी बड़ा होता जा रहा है। तो ये गाय छः दांत पे बताई जा रही है और ये गाय भी एक किसान भाई की गाय है और कोशिश होती है कि हर तरह की गाय का डिटेल दिया जाए ताकि सभी तरह के यहाँ पर भाई आकर गाय ख़रीद सकें और उनके हिसाब से यहाँ पर गाय मिलती है या नहीं मिलती है। हर तरह के लोग इस चैनल से जुड़े हुए हैं, तो हर संभव कोशिश होती है कि हर तरह की गाय को दिखाया जाए। ये गाय छः दांत पे है और मिल्किंग कैपेसिटी ग्यारह लीटर इसके नीचे बताया गया है और इस गाय का जो डिमांड रखा गया है वो थर्टी सेवन थाउजेंड रखा गया है, सैंतीस हज़ार रुपया। और अंतिम में इस गाय का डिटेल दे देता हूँ आपको। चार से पाँच ब्यात की ये गाय है और दांत में मिल चुकी है, तेरह लीटर मिल्किंग कैपेसिटी। और इस गाय का जो डिमांड बताया गया है इनके ऑनर द्वारा वो थर्टी नाइन थाउजेंड रखा गया है, उनचालीस हज़ार रुपया। और बच्चा इसके नीचे मेल है, बाछा बच्चा। तो यही थी आज की मंडी की जानकारी। मुझे उम्मीद है कि वीडियो और जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक शेयर भी कर दिया।